कि हाइ मैं हूं केसी और यह है पिलपसी द्वस्थेज तो में का पूरा मेना मैं कुछ नुस्के आपके साथ शेर कर रहे थी जो मुझे मदद करते हैं खुद को शान्त करने के लिए I hope वह आपको भी मदद कर रहे हो शान्त होने के लिए तो मेरे नुस्के थे नुस्का नबर तो अगर आपको ऐसे पहले ही पता चलता है, तो नुकिली चीजों से दूर रहे, छूरी, गटा, चमाच, सीडिया, कुरसी, टेबल, इन सबसे दूर है, खुद को ज़्यादा तकलीफ ना दे, अगर आपको पता नहीं चलता तो आपको कुछ नहीं कर सकते हैं, दौरा पढ़ तो पता चल रहा है कि आपको दौरा आ रहा है, रेकिन आप उसके बार में कुछ नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे टाइम में खुद को बस बताते रहे हैं, शांत होने के लिए, कि हाँ बहीं, बताये कि हाँ, मुझे दौरा पढ़ रहा है, इस ओके मुझे दौरा पढ़ रहा है, लाइफ तो खतर नहीं हो रही है, एक दौरा ही तो है, ठीक है, कुछ सेकेंड में निकल जाएगा, बस खुदको शान्त करो, accept करो कि हाँ, मुझे दौरा पढ़ रहा है और ये ठीक है, it's okay, खुदको ये बताते रहे हैं, ये था नुसका नुबर एक, इन डीटेल पता करने के लिए में के पहले हफते के वीडियो को देखिए, नुसका नुबर दो था, कभी भी कुछ भी हो जाए, अपनी दवाई लेना ना भूले, कुछ भी हो जाए, पूरा युदिवर्स उधर का उधर हो जाए, अमेरिका लगाए अपने दोस्तों को रिष्टेदारों को मॉंग डार सबको बताए कि आपको रिमाइंड करें आपको बताए कि भाई टाइम हो गया है दवाई लेने का टाइम पर दवाई ले कि अब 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 इसे भी होता है कि वह दवाई से कुछ असर नहीं हो रहा है मुझे वैसे भी गौरे पढ़ी रहे तो मैं दवाई क्यों खाऊ हूं खुद डॉक्टर ना बने ऐसे टाइम पर अपने डॉक्टर के पास जाए उन्हीं बताए कि मुझे ऐसे लग रहा है कि ये उल्याद हुए कि आपकी दवाई बतालने चया यह नहीं जाए उन्हें काम करने डिया आप बस उनके पास जाए खुद डॉक्टर ना राने ना दवाई बदलिए अपने आप नादवाई का डोस अपने आप बदलिए जो भी है डॉक्टर लिए बगैर ना करें इसका नमबर टीन था किसी समुंदर या नदी के अवाज को सुनी बहुत बारे ऐसे होता है ना कि दौरा आके तो गह है लेकिन फिर भी हमारे दिन जोरों से धड़कता है हमें तर्शा लगता है हम फिर भी पूरी तरह से शांत नहीं होते तो ऐसे मौकों पे खुटको शांत करने के लिए बहुत बार पानी का जो आवाज होता है वो मदद करता है शांत करने के लिए जैसे मैंने पहले वाले पिछले वीडियो में बताया था लेकिन तब हम थोड़ी बिमार थी तो मैंने इन डीटेल ना बता पाई, मैं अभी इन डीटेल बताती हूँ, समुंदर का आवाज या पहती नती, यह हमें शान्थ करने में बहुत मदद करते हैं, बहुत बार ऐसे होता है कि आपको वह आवाज ना पसंदा है, तो क्या करें? मोजार्ट, M-O-Z-A-R-T, मोजार्ट, इनका म्यूजिक सुनें, क्योंकि यह साइन्टिस्ट्स ने इन पर रिसर्च किया है, और यह पता चला है कि इनका तो म्यूजिक है, मोजार्ट का, वो बच्चों को, और सिर्फ बच्चों को नहीं कुद्ते बिलीया, इन सब को भी जिन यह सिल्फ मनुष्य से निगडित नहीं है, कुद्टे, बिल्ली, पशु, प्राणी, जो भी वो सबको एपिलेप्सी हो सकती है, किसी को भी एपिलेप्सी हो सकती है, तो उन पर भी टेस्ट किया गया है, और मुजार्ट का, जो म्यूंसिक है, यह शान्त करने के लिए मदद करता है, मेरा एक दोस्त है, जिन्होंने इस पे रिसर्च किया है, होपफुली मैं जून के सेकेंड या थर्ड वीक में उनका इंटर्व्यू ले पाऊंगी, होप सो कि मुझे वो अपॉइमेंट मिले, जब मिलती है, तब मैं जरूर उनका इंटर्व्यू ले पाऊंगी, औ और इंटर्व्यू लेकि ऑविसली चैनल पे अप्लोड कर विए, अबाइट रॉम लाट तो खुद को शांद करने के लिए आप भैती नदी, समुंदर या पर मुजार्ट का मुजिक सुने, बीटोवन का मुजिक सुने, तो आज का जो नुस्का है, वो यह है, वो अच्छ पीटने का मन कर रहा, तो खुद को शांद करने के लिए यह उसका आच्छली रूज कर सकते हैं, जो अंक होते हैं, नंबर्स, वो हम बचपन से एक से सौ तक गिनते हैं, एक, दो, तीन, शार, पांट, शार, सादा, नौदस, लेकिन खुद को शांद करने के लिए, सौ से ए एक से योज में, आनवे, एसी उल्टी किनती के जीए, क्योंकि जब हम उल्टी करते हैं, तब हम अपने आपको खुद को उस एमोशन से दूर करते हैं, अगर बहुत जादा घूसा आया हो, जबundertी करना शुरू करते हैं, वह गसा अपने आप निकल जाते हैं, क्योंकि हमार पूरा ध्यान वह गिंती करने में डाज़ देते हैं वैसे ही अगर आपको फिर भी डर लग रहा हो आपका दिल धड़क रहा हो जोर से और खुद को शांत करने ही बड़ी कोशिश कर रहे हैं लेकिन शांत नहीं हो रहे है फिर भी ऐसे लग रहा है कि शाय मुझे और एक बार सबको नहीं होता है एक तो दिस्टराघ्ट हो जाते हुं अगर आपको थोड़ा music का सेन्स है , सबको नहीं होता , मेरे डैप नहीं है तो युजिक अगर आपको सेन्स है , आपको बीट्स पकड़ सकते हैं तो जरूर मैंने जो कहा , मूझिक सुने , उसके साहत इसे आप यह व्रेट्न इन unplug依 भी कर सकतेOOOO बीच के साथ जो बीच हमेशा एक तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं उससे काफी फाइदा होता है तो यह थे मेरे दिन उसके मेरा खतम हो गया है हापी वीकेंड वीकेंड मज़े कीजिए ज्यादा मज़े ना करें कि आपको दोरा पड़े पर हाँ मज़े कीजिए खुद को इतना भी कंट्रोल ना करें कि जिन्दगी निकल जाए और आप बस दौरे की सोचते पड़े तो अगर आपको और एक चीज में बताना चाहूंगी अगर आपको दौरा पड़ता है या आप किसी को जानते हैं जिनको एपिलप्सी के दौरे पड़ते हैं मेरे जिनको है आप कमेंट कीजिए मैं हर कमेंट पड़ती हूँ मैं जवाब ही देती हूँ ऐसे मत सोचिए कि मेरा कमेंट पड़े गा प्लीज वीडिश को लाईप कीजी सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए अगर आप किसी को जानते हो आपको खुद को दौरत करते हो तो तो जरूर कमénerNote देजिए अगर मेरे चैनल पर आकर आपकी कहानी बतानी है आपकी दानी शेयर करनी है मैं खुद आपका इंड़री डूनगी और अगर आप मेरे साथ epilepsy के इस awareness को और जादा लोगों तक पहुचाना चाहते हैं यह स्तिग्मा निकालना चाहते हैं यह जो है ना उसको फिर्टियां पड़ती हैं यह reactions लोगों से निकालना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट कीजिए ज़रूर मेरे चैनल पर आएए मैं खुद आपका इंदर वियर साथ, epilepsy को accept करने की खोशिष, क्लीज कीजिए, हाश्टाग, let's spread epilepsy awareness, let's accept epilepsy, let's keep epilepsy's part, और, stay happy, stay golden, I love you, love you.